Welcome back my YouTube channel myself Rock Rocky. तो आज हम दिखाएँगे आपको कैसे हम अपने घर में दिवाली मनाते हैं, दिवाली का त्यौहार मनाते हैं। तो सबसे पहले हमने की है अपने घर की लाइटिंग, जो कि ऐसा लग रहा था शादी वाला घर है, देख सकते हैं आप। तो मैंने बहुत ज़्यादा लाइटिंग की थी, मतलब कि इस बार मैंने घर को बहुत अच्छा सजाया था। मेरा मकसद यही था कि मैं घर को थोड़ा सा डेकोरेटेड करूँ और मैंने माला वगैरह लाई थी और फूल फाल से मैंने बहुत सजाया था। तो लाइटें भी मेरी कुछ बहुत अच्छी थी। तो मैंने पिछली साल तीन चार साल की जो मेरे पास लाइटिंग थी, तो दादी थी पूजा करके आ रही, तो दादी के साथ दादी ने पोल्डू पाल्डू जो भी उसमें पड़ता है, आपका पेठा हो गया, पताशे खिले और आपका एक पोल्डू धूप, तो पूजा करके दादी आ रही थी। तो हमने बोला दादी को थोड़ा सा हम वीडियो बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मेरे को बहुत बेस्ट लगा था। तो दादी लगी थी पूजा करने साथ साथ। तो ये थे देखिए फूल, गेंदे के फूल, कोई आर्टिफिशियल फूल भी थे मैंने लगाए। तो यहाँ से था दूसरा व्यू दिख रहा, जो कि हम यहाँ बैठते हैं धूप सेकने के लिए। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने दिए भी जला दिए थे। तो दादी लगी थी पूजा करने। तो इस बार हमने बहुत अच्छी डेकोरेशन की थी लाइटों की। तो ये हमने दिए लगा दिए थे, जला भी दिए थे। कहते हैं कि आ, सरसों का, सरसों के तेल के तेल के दिए जलाने चाहिए, इससे नेगेटिविटी ख़त्म होती है, हमने बहुत सुना है। तो इस बार हमने सरसों के तेल के दिए जलाए। तो ये था दूसरा घर जो कि मैंने खूब अच्छे से सजाया था। थोड़े से मैंने कैंडलें भी थी, दस बारह कैंडलें थी, वो भी मैंने यहाँ पे डाली थी। तो ये थे हमारे जो कि इतने सारे महंगे पटाखे थे। तो दादी पूजा कर रही थी साथ साथ। तो हम दिखा रहे हैं पटाखे जो कि हमने बहुत ज़्यादा इस बार ख़रीदे थे, सात आठ हज़ार का पटाखा पटाखे लाए थे हमने। तो देख सकते हैं आप। तो हम यहाँ पे ख़त्म हुए दो बजे, हमने आरे पटाखे ख़त्म हुए। तो यहाँ थे बैठे हम यहाँ पे। तो दादी थी और दीदी थी यहाँ खूब नाच रहे, खुश हुए थे, क्योंकि साल के बाद दिवाली आती है और दो तीन साल के बाद मेरी बुआ की बेटी जो सिस्टर है मेरे, वो बहुत लेट आए थे। तो इस बार सब साथ थे। तो दादी ने जलाई हैरी पॉटर वाली फुलझड़ी, तो दादी थी खुश हुई। तो दादी ने खूब पटाखे जलाए इस बार। तो कहते हैं बुज़ुर्गों के साथ बड़ा मज़ा आता है दिवाली मनाने का, और अगर परिवार साथ हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो दीदी ने जलाया ये बारह शॉट वाला पटाखा, जो कि दीदी डर डर के जला रही थी। तो ये थे बारह शॉट। तो इस बार जो हमने पटाखे लाए थे वो बहुत ही अच्छे पटाखे थे।
फिर हमने साथ में आग जलाई थी ताकि ठंड ना लगे, क्योंकि अब थोड़ी ठंड हो चुकी है। देख सकते हैं हमारे पटाखे, जो कि स्काई शॉट है ये, बारह शॉट का स्काई शॉट। तो देखिए कितना अच्छा दादी ने देखो फुलझड़ी की पैकेट ही निकाल दिए थे सारे। तो दादी लगी थी फुलझड़ी की तैयारी में। ये देखिए शॉट चल रहे थे। तो दादी को मैंने कहा थोड़ा दूर हो जाओ, क्योंकि कोई पता नहीं होता पटाखे की चिंगारी भी लग सकती है। ये थी गोलू, जो कि बहुत डर डर के पटाखा जला रही थी। खास करना अनार हो गए, सबसे ज़्यादा इन्होंने यूज़ किए थे आपके मुर्गा छाप, सुतली बम और लक्ष्मी बम। ये देख सकते हैं कितना मज़ा आ रहा था हमारा इस दिवाली में। आग भी खूब जली हुई थी। ये था अनार। फिर उसके बाद मेरी बारी आई, मैं भी लग गया फुलझड़ी के लिए जलाने। तो ये थी अब दादी के साथ।